मेरा नाम लादरोख है और मैं आज बात करूँगी साइंस की आइडेंटिटी, साइंस की शनाफ्ट के बारे में मैं एक सोशल एंटर्प्राइज की फाउंडर और सीईयो हूँ जिसका नाम साइंस की उस है और हम पिच्रे चार सालों से पाकिसान में बच्चों और नौजवानों की साइंस की आइडेंटिटी को नर्चर करें so that they feel that science is for them और यह इसलिए एहम है क्योंके साइंस आपको सवाल करना सिखाती है which is a transformative power to have as a human being और यह इसलिए भी एहम है क्योंके साइंस चन लोगों की महराज नहीं है science is not just important for people who will pursue the so-called science professions science की कुफता बुनियाद और science की शनाफ हर इंसान के लिए एहम है अगर उन्होंने अपनी जिंदगी को बिल्ट करना है और इस दुनिया के लिए कुछ कॉंटिब्यूट करना है मेरा science के साथ जो तालुक है उसका आवाज हुआ when I was 13 years old and I fell in love with this molecule कुछ लोगोने शाइक पे जान लिया हो, this is the DNA molecule दौन उस्पिबर में एक बच्चो का मैज़ीन आता है यांग वर्ट और मैं सिंसेरा साल की थी when I read an article in it about pharmacogenomics and it sounds like a really big, heavy, fancy word लेकिन उस आर्टिकल में से ये बात हो रही थी के किस सना in the future, जब आप दौक्टर के पात जाएंगे they will be able to prescribe you personalized medicine based on your DNA and your genes and to me that sounded so fascinating मैंने वो अर्टिकल काटिया अकनी कम्रे की दिवार पे लगा गया and I became obsessed with genetics और मुझे प्यार हो गया था Watson and Cricks से हुआ the two scientists who discovered the structure of DNA I thought they were very handsome उस वाग ने अब I know better I know what they did to Roger and Franklin so I know better मगर मेला साइंस का सफर इतना अच्छा नहीं गया उसके बाद जब उनिवर्सिटी जाने का ताइम आया तो I chose to study molecular biology because of that spark because of that interest जो उस आर्टिकल की वजा से ही पार्टिकल की वजा से ही पार्टिकल हुआ था तब कीज़े कापी मुश्किल होगे क्योंकि मेरी फैमिली में मेरे पेरेंट को लगता था कि I was a failure because I did not get into medical school so they did not really value what I was studying and that started rubbing off on me as well so even though I was enrolled in that course लेकि मुझे लगता था कि जो काम मैं हरी हुँ जो मैं पर्र रही हुँ उसना valuable नही है and उसके साथ साथ during my degree बहुत चुक चुक हे I used to keep trying to reset my exams so that I could somehow get into med school and that resulted in a lot of anxiety a lot of depression and a loss of many years and ultimately I did not choose to pursue scientific research but instead I found my passion in science education I was lucky के मेरा passion जो है जो रीडरेक हो गया towards making children and young people more interested in science मगर जो मेरी कहानी है वो एक इसलेट स्टोरी नहीं है there are many young people in Pakistan who face such barriers जिनका साइंस का सफर जो है वो as the year's progress वो खतम हो जाता है और उनका साइंस के साथ जो रिष्टा है नाता है वो चूप जाता है In 2016, the British Council Pakistan did a study to specifically understand के लड़कियां पाकिस्तान में 16 साल की उमर के बाद साइंस को छोड देती हैं and they found three big reasons for it उन्हें लगता है के STEM को प्रज्यू करने से Science, Technology, Engineering and Mathematics आपकी जो फेमिनन पॉलिटी हैं जो मॉर्शन ने डिफाइं किया है जैसे के फेमिनिटी क्या होती है वो डिमिनिश हो जाएगी और आप कम फेमिनिन हो जाएगी और तीसरी बहुत बड़ी वज़ा ये कि जिस तहां के पाकिस्तान में societal structures है लड़कियां और फास लॉट उनके माबाब and families they think a lot about marriageability कि हमारी बेटियां क्या करेंगी जिसकी वज़ा से उनकी शादी जल्दी हो जाएगी और शादी अच्छे घरों में होगी and that is a big concern for them और उन्हें लगता है कि साइंस की तालीम में या तो टाइम बहुत लगेगा या हमारी बच्चियां सोशल डिवियाट्स बन जाएगी या इस तहां कि उनकी radicalized idea हो जाएगे कि फिर उनकी शादी नहीं कर पाएगी सेटल डाउं नहीं पाएगी ये मेल वजवाथ थी जिसकी वज़ा से लड़कियां जो हैं वो साइंस को उस तहां से परजीव नहीं कर पाती पाकिस्तान में and they are not equally represented in STEM degrees and STEM professions in Pakistan काफी heavy बाते होगे I think let's take a pause and I would like to do a small exercise with you all अगर आप सब अपनी आंखें एक सेकेंड के लिव बन करें and hold that image of the first person that pops in your head open your eyes did someone like these pictures pop up in your head? ज्यादा कर लोगों के दमाग में बूडा सा आगी आजाता है Einstein लोगों जैसा बात लिखने में है lab port तो जरूर पहना है एक खरे रर्ल की test tube है something green is filling out of it शाहिए लाब में कोई explosion हो रहा है नहाते भी नहीं हैं फोड़े से आगे नहीं पागल है मगर ये भी साइंस्तान है मेरी के बारे में तो आप जानते ही होंगे let me tell you about this name Zahira Saiba Pakistan से है she is the first person from Pakistan to do a PhD in string theory जो कि एक नहीं ठीरी है which that talks about that's trying to understand the very fundamental particles that make up our universe सारा गुरेशी इस्वाद से है ये ऐसे जहाद बना रही है जो हमारी फिजा को pollute नहीं करेगे ScienceFuse में ये posters design किये हैं सिर्फ ये 3 में 60 posters design किये हैं ताकि लड़के और लड़कियां जो हैं वो इन लोगों को इन खवातीन को भी अपने role models समझ सके to increase the visibility of female role models in staff because if girls can see it, they can be it जैसे मैंने शुरू में जिखर किया कि हम पाकिस्तान में बच्चों की science की शनाफ को नर्चर कर रहे हैं तो हम पाकिस्तान में सिर्फ बच्चों की scientific literacy नहीं बलकि उनके science capital को बढ़ा रहे हैं science capital हम सब के पास होता है Science capital या science की जमा भूजी आपटे हैं इसमें आपकी science के हवाले से जो मालुमात है आपका science के बार्रे जो नजलिया है आप science के बारे में कैसा सोचते हैं क्यासर महसूस करते हैं आप science के बारे में क्या जाते हैं मुझ सब चीजे इस बैग के दर जाती है Your science capital is primarily made up of four big things What you know about science आप science के बारे में सोचते कैसे है How you think about science What you do in science आप रोज मारा की जिंदगी में ऐसे क्या काम करती है जिनका तालुब science से है And who you know in science और ये science capital जो है ये घड़ भी सकता है बढ़ भी सकता है Science Fuse एक इदारा है जो पाकिस्तान में अपने curriculum और learning programs के थूँ Science capital को बढ़ाने की कोशिश करता है हम ऐसे programs design करते हैं जहां बच्चे छोटे और बड़े experiments करके सिर्फ science की मालमात नहीं सीखते बरके तहकी का अमन सीखते है They learn how to find answers to questions और ये programs हम स्कूलों के अंदर भी करते हैं स्कूल के बाहर जाके मेलों में भी करते हैं और भी बहुत सारे इदारों बहुत सारे वेन्यूस पर हम ये programs करते हैं और इन programs का सबसे स्कूलों के बड़ा मकसद है बच्चों के अंदर उनका जो सेंस अवंडर है उसे एक्सपाइब करना क्युकि जो च्रदिशनल स्कूल सिस्टम है इस अ कि दर सारे मैं आधू ूा राजे इस कि अवला हुआ हुआ है 中国 है वी अवला हुआ ऑटक्ज़ाव च्रदिजा इस अव्यम्पिट सेंग dönग हाग हाग कि गाल एक्तिण कोर्ची। दो हुएThe आए निए डिए खिते हाँ टॉटिट के साथ काम किया है। आए देकलिए खिती हम टीषा थूटिबकर रहा है। इसे इन आएटिड़ साहओ पर नहीं पर लगुणने के सास्टॉटूट के साहओ है। 210 फूंस के साथ 270 टीचर्स फुट्वेंट किया है हमारा फुट्वेंट राय एक इन सिटीज में और अभी हमने 9 किताबें भी प्रोड्यूस की है विच अब गोई तुब्लिश सुन होफुली एंड वालसो ग्रीड़ेड़ी और वीडियो लेस्ल्स साइंस के विडियो लेस्ल्स जहां पे इस तहां के एक्सपेरिमेंट के जरहें हम साइंस की तालीम साइंस के चोटे-चोटे चोटे कांसर्ट जो है बच्चों तक फिल्वेग करते हैं लेकिन हमारा इंपाट शाहिद इन नंबर से ज्यादा उन बच्चों और बच्चों की कहानियों में छुपा है जिनकी जिन्दगियां हम ट्रांस्टॉम्ट करें तो इड़ाइग तो इन मार टॉक विद इस स्टोडी अफ अलीना अलीना के बड़ोचिस्तान वो सूबा है पाकिस्तान में जहां पे छब कर में खास सॉदी खास स्टोड और पीमेल सब से लो है स्टोड अलीना के स्कूल के साथ लिनके स्कूल का नाम स्कूल आपAK इनके साथ अबने एक साल की पार्शिफ की द्र长 Areum रिमोर्टली इनके टीलल्मेंट और अलीना और उनके क्लास पर उसके साथ जुड़ गए वी रैन डिजिटल साइंस क्लब्स वी कंड़क्टे टीचर ट्रेणिग प्रोग्राम्स त्रूवाउट दे यर और उसका नतीज़ा आज हम ये देख रहे हैं कि अलीना और इनके स्कूल के साथगा ने दस और गवर्मेंट स्कूल में जाकर ये ट्रेणिव दी है अपने शेहर में पहला साइंस का फेस्टिवल कंड़क्ट किया है और अलीना जिनको पहले साइंस में इतनी दिस्जस्पी ने थी नाव शी द्रेंस और बिकमिंग गवर्स अस्ट्रोन प्रमर सिटी से घच तो नेक्टून तो से अपने जासन और वेड़क्ट कि दिनको अजयार को कि पात बिकमिंगे है